तो अगर आपसे पूछा जाए वर्ल्ड क्रिकेट में अभी इस वक्त सबसे बढ़िया बल्लेबाज कौन है, तो शायद ही कोई ऐसा भारतीय होगा जिसके नाम पर Suryakumar yadav का नाम नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आज फिर से Suryakumar yadav ने अपने आप को फिर से एक अच्छा बल्लेबाज साबित करके दिखाया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बता दूं कि Suryakumar yadav ने श्रीलंका के खिलाफ 3rd t20 match में फिर से एक बार शतक लगाया है। साल 2023 का पहला शतक सूर्यकुमार ना, Suryakumar yadav के नाम हो चुका है और उन्होंने इस पारी में कई रिकॉर्ड्स बनाए, लेकिन मैं ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं बताऊंगा आपको। सबसे पहले उनके बल्लेबाजी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। उन्होंने सिर्फ 51 गेंदों में 112 रनों की, जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 51 गेंदों में 112 रनों की तूफानी पारी खेली है, जिसमें उनके 7 चौके और 9 छक्के, जी हाँ दोस्तों 9 छक्के, लंबे लंबे छक्के शामिल है, जिसमें उनका स्ट्राइक रेट अगर आपको बताऊं तो 219.61 का स्ट्राइक रेट है। शायद ही कोई ऐसा गेंदबाज है श्रीलंका का जिसकी धुलाई उन्होंने ना की हो। इसी वजह से भारत का स्कोर भी काफ़ी ज़बरदस्त बन गया है। भारत ने 20 ओवर में 228 रन बनाए, यानी श्रीलंका के सामने जीत के लिए 229 रनों का लक्ष्य रखा है। ये पहाड़ जैसा लक्ष्य शायद वो पार नहीं कर पाए, ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन अभी मैं आपको फ़िलहाल बता दूं, उन्होंने जो एक रिकॉर्ड, जो सबसे बेस्ट रिकॉर्ड मैं आपको बताना चाहूँगा जो उन्होंने बनाया है, जो Suryakumar yadav ने बनाया, उसके बारे में अभी बात कर लेते हैं। दोस्तों, Suryakumar yadav ने fastest t20 century for India में अपना नाम 2 नंबर पे शामिल कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने बॉल वाइज यानी सबसे कम गेंदों में शतक बनाने वाले भारत के वो दूसरे प्लेयर बन चुके हैं। रोहित शर्मा का नंबर 1 है दोस्तों, जिन्होंने श्रीलंका के ही खिलाफ साल 2017 में इंदौर में दो सौ, अ, माफ कीजिएगा, 35 गेंदों में सेंचुरी का रिकॉर्ड बनाया था। और अब सीधे नाम आ रहा है Suryakumar yadav का, जिन्होंने श्रीलंका ही के, श्रीलंका के ही खिलाफ राजकोट में 2023 में अभी आज के मैच में 45 गेंदों में शतक बनाया है। उसके बाद नाम आता है केएल राहुल को, उन्होंने पीछे छोड़ दिया। उन्होंने 46 गेंदों में शतक बनाया था वेस्ट इंडीज के खिलाफ 2016 में। 48 गेंदों में फिर से Suryakumar yadav ने इंग्लैंड के खिलाफ नॉटिंघम में 2022 में बनाया था। और 2022 में ही फिर से Suryakumar yadav का ही नाम आता है न्यूजीलैंड के खिलाफ। उन्होंने 2022 में ये एक शतक बनाया था जिसमें उन्होंने 49 गेंदें ली थी, यानी एक बार 45 गेंदों में, एक बार 48 गेंदों में, एक बार 49 गेंदों में, ये 3 शतक ल-, फास्टेस्ट, अ, शतक जो भारत की तरफ से रहेंगे, तो 100 जो भारत की तरफ से है इसमें इनका ही नाम 3 बार है दोस्तों। और सबसे पहला नाम रोहित शर्मा का है और एक नाम है केएल राहुल का। तो क्या ज़बरदस्त पारी थी दोस्तों, आप, अगर आपने देखी हो वो तो ठीक है, लेकिन अगर आपने ये पारी अगर मिस कर दी हो तो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया है दोस्तों। दोस्तों इतना ही नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन्होंने जे, जो ये 3 सेंचुरीज लगाई है जिसमें उन्होंने, अ, 2022 में जो इंग्लैंड के खिलाफ बनाई थी उसमें भी उन्होंने 55 ही गेंदें खेली थी और 117 रन बनाए थे। इसके इसके बाद उन्होंने 2022 में जो न्यूजीलैंड के खिलाफ सेंचुरी लगाई थी उसमें इक्यावन ही गेंदें खेली थी, 111 रन बनाए थे। उसके बाद अब उन्होंने यहाँ पे भी इक्यावन ही गेंदें खेली है और 112 रन की बड़ी और विशाल पारी उन्होंने खेली है। तो अब तक मेरे ख्याल से ए बी डिविलियर्स को 360 डिग्री कहा जाता है पूरे वर्ल्ड में, लेकिन मुझे लगता है अब ये सिर्फ Suryakumar yadav जो है सिर्फ भारत के ही नहीं वर्ल्ड क्रिकेट के 360 कहना, कहलाने के हकदार बन चुके हैं। ए बी डिविलियर्स के बाद ये अब सबसे ज़बरदस्त बल्लेबाज है जो कहा कहीं भी शॉट लगा सकते हैं। आप सबकी इस पे क्या राय है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और साथ ही साथ आपको क्या लगता है वर्ल्ड क्रिकेट में अभी सबसे बढ़िया बल्लेबाज सूर्यकुमार है या फिर कोई और है? आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद और गुड बाय।